हम लोग अभी जो तेरम ऑफ देजा तो पिक को सिखे हैं अब इस टॉपिक के उपर यह तुम लोगों का आज का आखरी इलस्ट्रेशन है अब इसके और इलस्ट्रेशन तो आज नहीं अब कर लिठे हैं तो आज की क्लास के लिए बस इतना ही रहेगा तो देखो जड़ा इस कोशन में बुला गया है a model of ship is made in the ratio of 1 is to 200 इसका पहले तो मतलब समझते हैं मतलब यह है कि आपका जो actual ship होता है जो समुद्र में सही में तह रहा है अगर वाल लेते हैं तो वह अपने घर में एक ship का model रखना है model मतलब उसका लेट से एक छोटा सा क्या कहते हैं उसको फोटो का हो या फिर उसकी छोटी सी architectural का हो है ना मतलब असली का ship नहीं एक नटी का ship कह सकते हो तो मगर तुम्हें अपने घर में रखना है तो आप लोगों का जो यह रहता है विस्से तो उतना बड़ा ship तो घर में लाखे रखोगे निए एक छोटा आपने ship तयार किया तो बोल रहा है कि जो ship आपने ready किया उस original ship का ठीक है उस original ship का जो size होगा ठीक है वह actual में कितना रहा होगा आप लोगों के 200 टाइम्स रहा होगा किसके 200 टाइम्स रहा होगा आप लोगों के जो मॉडल वाला ship है उसके यानि कि अगर मॉडल वाले ship का मानले इतने है हाइट 2 cm है तो original ship जो है उसकी हाइट कितनी होगी 400 cm ठीक है मुझे कैसे पता कि यह वाला relationship है क्योंकि यहां पर question में लिखा है कि model ship is made in the ratio of 1 is to 200 यानि कि अगर कोई तुमसे पुछेगा कि model ship का कोई भी size चाहे वो उसकी height हो चाहे उसका width हो anything ठीक है जो भी आप लोगों का model ship है उस model ship से related उसका किसी भी प्रकार का जो size होगा size of model ship ठीक है upon में size of original ship अगर मैं इस बारे में इन दोनों height, width, circumference कुछ भी ले सकते हो तो यह वाली जो information है यह वाली information आप लोगों को कैसी दी गई है given information दी गई है करके ठीक है अच्छा और इसमें क्या खास बात है अब इसके part 1 को हम लोग solve करते है देखते है इसका part 1 क्या है, part 1 में लिखा है the length of the model is 4 meter ठीक है यानि कि आपने जो ship बनाया वो जो ship है उस ship का जो model है उसकी length आपको कितनी दी होई है आपको 4 meter ठीक है यानि कि length of the model ship यह वाली चीज आपको कितनी दी होई है 4 meter तो अब वो तुमसे पूछ रहे करके कि अगर आप लोगों के पास एक original ship होता तो उस original ship की जो length होती वो length आप लोगों के पास कितनी होती मैं original ship को OS लिख रहे हूं तुम पूरा ना हम लिख ले ना ठीक है तो इस चीच की जो information है इसको हम लोग आपके equation number 1 में पूट कर देते हैं तो अगर मैंने equation number 1 में पूट किया तो therefore size of model ship में के आपको क्या करनी है length निकालनी है तो यहां पर आ जाएगा length of आपका original ship equal to 1 upon 200 ठीक है इस तरीके से तो therefore यहां पर आप लोगों के पास जो length of original ship निकलके आएगा वह कितना निकलके आएगा 800 मीटर ठेक है यानि कि आप लोगों का पहला answer आ गया कि आपके पास अगर कोई एक शिप है तो उस ship में उसकी जो length होगी अच्छे कि अब अगर मालेते हैं 4 मीचर है तो ओरिजिनल शिप की जो length हो कितनी रखी गई होगी करके 200 टाइम्स उसके यानि की 800 अच्छा अब आते हैं नेक्स सवाल में मतलब उसके पार्ट टू में तो देखो पार्ट टू में क्या बोला गया है दा एरिया ओफ दी डेक ऑफ दा शिप उ तो अगर तुम उसका एक model तयार करोगे तो model का फिर area कितना होगा फिर उसके model का area कितना होगा अब एक बात यार रखना यह जो हम लोगोंने relationship लिखा है यह जो हमने relationship लिखा है यह size के लिखा है size में length आ सकता है, breath आ सकता है, thickness आ सकता है, height आ सकता है, circumference आ सकता है, यह सरी information आ सकती बट एरिया नहीं आ सकता तो अगर किसी को ऐसा लगे कि साइज ओफ मॉडल शिप के बदले में मैं एरिया ओफ मॉडल शिप लिख दूंगा ठीक है अपॉन एरिया ओरिजनल शिप लिख दूंगा तो यह नहीं चलेगा फिर आप क्या करें देखो अभी तुम लोगों को आपने क्या कर लिया एंगलार्ज कर लिया एक कोशन् कर्वाई थी मैं इसके एразу और पेरिमीटर की वैल्यू दी थी और ओरीजिनल टेंगल की साइटी की लेंड दी हुई थी तो तुम से पूछा गया था कि जो एंगला सेटी ट्रेंगल की लेंज बताओ कितनी किक्या क्या होगी तो सक मैंने क्या बताय था कि similarity का मतलब क्या होता है similarity का मतलब होता है दो चीजों की आपस में शेप सेम होनी चाहिए साइज सेम होंगे ऐसा जरूरी तो नहीं होगा ना अगर माल लेते हैं एक हाती बच्चा जो छोटा सा है वो अपनी मम्मी के सेम टू सेम दिख रहा है उसके वह इक आने उसके पूर घंश क्यों दूसरे जानवर के बच्चे के साथ माच कर रहा है But dimension में match करें। But क्या उनका shape सेम है क्या ने? तो ़ोग similar नहीं क्यलाई हैं। तो जब आगरण स्चाहिते शेप का सेम होना ज़रूरी है। तो अगर आपके पास एक model ship है और अगर आपके पास एक original ship है ठीक है तो model ship और original ship ये दोनो similar objects हैं राइट यह दोनों कैसे objects हैं similar objects हैं सो हम लोगों को यहां पे statement लिखना पड़ेगा करके कि आप लोगों के पास जो model ship है ठीक है model ship and original ship ठीक है यह जो दो चीजे हैं are similar object ठीक है यह दोनों आप लोगों के क्या हैं similar objects है और अभी अभी हम लोगों ने similar चीजों के बारे में कुछ पढ़ा है करके ठीक है वैसे तो triangles के respect में पड़े हैं बट आपका जो deck होता है वो उसका obvious है कुछ हम मान के चालते हैं कि triangular ship का ही होगा लगबग तो उसी नियम के अनुसार area ठीक है एरिया किसका area आप लोगों को calculate करना है एरिया of deck बट किसका area model वाले ship का यह कै मौडल वाले ship का upon में area of deck लेकिन किस वाले का area आप लोगों का जो original ship है उसका area यह किसकी बराबर होगा उन दोनों ship के ठीक है चो आप लोगों को length दीवा हुआ है ठेक है length of आपका model वाला ship upon length of side यूज़ करते हैं तो यहाँ पे length word यूज़ कर रहे हूं upon length of original वाला और इनका कैसा respective sides का इसे square तो अभी area of deck model ये तो मतलब जो आप लोगों का model ship है उसका अगर आप लोगों को area निकालना है original वाले का आपको दिया हुआ है 1 lakh और कितना 60,000 दिया है equal to length of model by length of original ये कितना है 1 upon 200 और उसके उपर पैसा square तो इसकी बस तुम अब calculation कर लो तो यहाँ से आप लोगों के पास area of deck वो भी कौन से वाले ship का of model ship का निकल के कितना आ जाएगा 1 lakh 60,000 ठीक है divided by 200 का square तो 2 का square 4 और इस तरीके से उसमें 4 0 तो ये 4 0 तो सीरसी रहे उड़ गए तो ये answer आएगा 4 यानि कि area निकल के आएगा 4 meter square तो अब इसके आगे का आगे क्या पुरा होई गया है बट ये सवाल एक अच्छा सवाल है पहले पार्ट तक तो पहुँच कि इस लीए इसको ठीक से नोगडाओं करना ठीक है अब कहा है तो धर ये